तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आप यहाँ पर realme Narzo 60 5G device के यूजर हो यार, तो आज का ये पर्टिकुलर वीडियो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट एंड सबसे हेल्पफुल वीडियो होगा, क्योंकि इंडिया पे रियलमी की तरफ से realme Narzo 60 5G device के अंदर एक और नया बहुत ही अच्छा न्यू अपडेट यार रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको यार बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर बताएंगे आपको कौन से वर्जन के दौरान न्यू अपडेट मिला है आपके realme Narzo 60 5G device के अंदर, अपडेट का साइज क्या है और उसके साथ साथ इस न्यू अपडेट के बाद आपके डिवाइस के अंदर आपको क्या क्या फीचर्स एंड क्या क्या न्यू चेंजेस मिलता है। तो अगर आपको realme Narzo 60 के इस न्यू अपडेट के बारे में जानना है तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक बहुत ही ध्यान से आप पूरा वीडियो को यहाँ पर वॉच करिएगा, ठीक है। पर उससे पहले आपके भाई के यूट्यूब चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको डेफिनेटली आप ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि फ्यूचर पे आपको ऐसा ही यहाँ पर अपडेट मिल जाएगा आपके भाई के चैनल के अंदर। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर यार आप लोग देख सकते हो realme Narzo 60 5G device के अंदर जो न्यू अपडेट यहाँ पर इंडिया पे रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है। अपडेट का यहाँ पर वर्जन है R M X three seven five zero fourteen point zero point zero point सात सौ एक ब्रैकेट पे ई एक्स जीरो वन। जी हाँ, इस वर्जन के दौरान न्यू अपडेट आपके realme Narzo 60 5G device के अंदर आपको देखने को मिल चुका है। तो देखिए अपडेट काफी अच्छा है, पर देखिए आपको मैं जो बताऊंगा वो काम आपको करना है, बहुत ही इजी काम यहाँ पर, ठीक है। सबसे पहले आपके realme Narzo 60 5G device की जो सेटिंग्स है वहां पर जाइए, उसके बाद आप यहाँ पर अबाउट फोन में जाइए, उसके बाद यहाँ पर आप सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन के अंदर जाके चेक कीजिए। ये जो यहाँ पर न्यू अपडेट है, ये अपडेट आपके realme Narzo 60 5G device के अंदर आपको देखने को मिला है या फिर नहीं मिला है। अगर आपके डिवाइस के अंदर ये वाला अपडेट आपको देखने को मिल चुका है भाई, तो बहुत ही बढ़िया बात है, आपके डिवाइस को आप डेफिनेटली अभी कभी अपडेट कर लो। और ये वाला अपडेट आपके डिवाइस के अंदर अगर आपको अभी तक देखने को नहीं मिला है तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक बहुत ही ध्यान से वॉच करिएगा। अगर आपको अभी तक अपडेट नहीं मिला है तो आपके डिवाइस को आप कैसे यहाँ पर अभी कभी अपडेट करेंगे, आपको कब तक अपडेट मिलेगा, वो सब कुछ मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर यार आ, बता दूंगा, ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और यहाँ पर चेक करिएगा, ठीक है। तो देखिए अपडेट की साइज की बात करें तो 1.56 जीबी, जी हाँ, लगभग डेढ़ जीबी से ऊपर अपडेट का साइज है जो आपको देखने को मिला है आपके डिवाइस के अंदर। चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं ये जो न्यू अपडेट है realme Narzo 60 5G device users के लिए, इस अपडेट के बाद आपके डिवाइस के अंदर आपको क्या क्या फीचर्स या फिर क्या क्या चेंजेस मिलते हैं। तो सबसे पहले सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पर आपको मे का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलता है, जी हाँ, जो एक बहुत ही अच्छी बात है।
आपको एकदम भाई इसी मई महीने का latest Android security patch provide किया गया है इस अपडेट के बाद। उसके बाद एनहेंस सिस्टम सिक्योरिटी, जी हाँ, आपके डिवाइस की सिस्टम की सिक्योरिटी को काफी एनहेंस एंड काफी लेटेस्ट कर दिया गया है। उसके बाद देखिए सिस्टम के अंदर आपको यार बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर मिलता है आपके डिवाइस के सिस्टम के अंदर इस अपडेट के बाद। वह दोस्तों यहाँ पर fix some known issues and improve system stability. जी हाँ, इस अपडेट के बाद आपके फोन के अंदर जो इश्यूज थे थोड़े बहुत उसको भी फिक्स कर दिया गया है एंड सिस्टम की स्टेबिलिटी को काफी ज्यादा यहाँ पर इंप्रूव कर दिया गया है। उसके बाद देखिए सिस्टम के अंदर आपको एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर मिलता है, वह है दोस्तों यहाँ पर ऑप्टिमाइज्ड सिस्टम परफॉर्मेंस। जी हाँ यार, इस अपडेट के बाद आपके डिवाइस की सिस्टम की परफॉर्मेंस को काफी ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड एंड काफी अच्छा कर दिया गया है। मतलब देखिए अगर आपका डिवाइस लैग करता था, हैंग करता था, आपको कोई भी lag problem and also hang problem देखने को मिलता था, तो ये जो न्यू अपडेट है इस अपडेट को आप डेफिनेटली कर लेना। इस अपडेट को करने के बाद आपको lag problem and also hang problem देखने को नहीं मिलेगा। आपका डिवाइस काफी स्मूथ एंड काफी यहाँ पर अच्छा चलने वाला है इस पर्टिकुलर अपडेट के बाद, जो एक बहुत ही अच्छी बात होता है, ठीक है। तो देखिए मतलब इस अपडेट को करने के बाद आपके डिवाइस को जब भी आप यूज करोगे तो आपको कोई भी यहाँ पर like hang problem, lag problem देखने को नहीं मिलेगा। आपका डिवाइस काफी अच्छा एंड ऑल्सो काफी बढ़िया चलने वाला है, जो एक काफी अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर सिस्टम की परफॉर्मेंस को काफी अच्छा कर दिया गया है। उसके बाद देखिए भाई बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम। जी हाँ यार, अभी भी यहाँ पर स्टिल बहुत सारे यूजर्स को यहाँ पर बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम देखने को मिलता है उनके डिवाइस के अंदर। तो अगर आपको आपके डिवाइस के अंदर अभी भी बैटरी ड्रेन इशू या फिर बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम यार देखने को मिलता है, तो यहाँ पर ये जो R M X three seven five zero fourteen point zero point zero point सात सौ एक ब्रैकेट पे ई एक्स जीरो वन ये जो अपडेट है इस अपडेट को कर लेना। इस अपडेट के बाद आपको बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। बैटरी परफॉर्मेंस को काफी अच्छा एंड ऑल्सो काफी बेहतर कर दिया गया है इस अपडेट के बाद, जो एक आ, काफी अच्छी बात होता है। मतलब बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम आपको यार बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा आज की, मतलब ये जो नया अपडेट है इस अपडेट के बाद। उसके बाद यहाँ पर देखिए बहुत सारे लोग क्या करता है यार, Realme Narzo 65 device के अंदर भाई गेम खेलता है यार, देख ही सकते हो बहुत ही गर्मी है भाई, पूरा एकदम पसीना पसीना हो चुका हूँ क्योंकि मैंने अभी फैन एंड ऑल्सो भाई फैन ऑफ किया है तो अभी गर्मी लग रहा है। खैर उसको छोड़िए। हाँ, यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस, बहुत सारे लोग गेम खेलता है, कोई पबजी खेलता है, कोई कॉल ऑफ ड्यूटी खेलता है, कोई फ्री फायर खेलता है, तो कोई यहाँ पर बीजीएमआई खेलता है। तो यहाँ पर जो चारों गेम्स का मैंने आपको नाम बताया, PUBG, call of duty, free fire और बीजीएमआई, इन चारों गेम्स में से आप कौन से गेम को खेलते हो आपके डिवाइस के अंदर, मेरे को आप नीचे comment सेक्शन के अंदर comment करके बताओ आप कौन से गेम को खेलते हो। क्योंकि देखिए गेमिंग परफॉर्मेंस को भी काफी अच्छा एंड काफी बेहतर कर दिया गया है इस पर्टिकुलर अपडेट के बाद। मतलब गेम खेलते टाइम आपको बिल्कुल भी लैग प्रॉब्लम एंड बिल्कुल भी यहाँ पर हैंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा।
गेमिंग परफॉर्मेंस को काफी स्मूथ एंड ऑल्सो काफी अच्छा कर दिया गया है इस अपडेट के बाद। मतलब इस अपडेट करने के बाद आपको एकदम स्टेबल फ्रेम रेट के साथ बहुत ही अच्छा यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगा। आपको यार गेम खेलने में काफी मजा आएगा इस अपडेट के बाद। तो देखिए ये जो सारा फीचर्स है ये फीचर्स आपको मिलता है ये जो न्यू अपडेट है इस अपडेट के बाद आपके Realme Narzo 60 5G device के अंदर। आपको यार बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर समझ में आ गया होगा Realme Narzo 60 5G device के अंदर आपको कौन से वर्जन के दौरान न्यू अपडेट देखने को मिला है, अपडेट का साइज क्या है एंड इस न्यू अपडेट के बाद आपके डिवाइस के अंदर आपको लिटरली भाई क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। देखिए जो फीचर्स है वो मेरे को काफी अच्छा लगा, काफी बढ़िया बढ़िया लिटरली फीचर्स मिला है इस अपडेट के बाद। पर देखिए दोस्तों अगर आपको आपके डिवाइस के अंदर अभी भी अपडेट नहीं मिला है तो आपको यहाँ पर 7 से लेकर 10 दिन वेट करना पड़ेगा। एक हफ्ता वेट करो, एक हफ्ते के अंदर 1 वीक के अंदर आपके डिवाइस के अंदर डेफिनेटली ये जो अपडेट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तब जाके आप आपके डिवाइस को यहाँ पर यार अपडेट कर पाओगे। तो यहाँ पर आप वेट करो, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को एक लाइक कर देना, आपका एक लाइक हमारे लिए यार बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। उसके साथ साथ आपके भाई के चैनल को यहाँ पर यार सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको भी आप ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि फ्यूचर पे आपको ऐसे ही मतलब रियलमी या फिर रेडमी या फिर शाओमी, पोको, सैमसंग कोई भी फोन के अंदर कोई भी अपडेट आएगा उसका वीडियो आपको सबसे पहले आपके भाई के चैनल के अंदर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो बस इतना ही।